दोनों लड़कियों का शव पहुंच गया उनके घर पर। पोस्टमार्टम के बाद घर पहुंचे दोनों के शव। आज गांव में ही होगा दोनों का अंतिम संस्कार। मौके पर भारी पुलिस फोर्स को तैनात किया गया है। घर के हर कमरे में महिला पुलिसकर्मी मौजूद है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बच्चियों के शरीर में जहर की पुष्टि हुई है। एक बच्ची का कानपुर अस्पताल में इलाज चल रहा है, वो जिंदगी और मौत के बीच में जूझ रही है। डॉक्टर्स उसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं। बता दें कि तीनों बच्चियां खेत में बंद पाई गई थी, बंधी हुई पाई गई थी, जिसमें से दो की मौके पर मौत हो गई थी, घटनास्थल पर मौत हो गई थी। एक की हालत बेहद गंभीर बनी हुई है, जिसे कानपुर में रेफर किया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है, कानपुर अस्पताल में इलाज चल रहा है। वहीं दो बच्चियों की जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई उसने सबको चौंका दिया। बच्चियों के शरीर में जहर की पुष्टि हुई है। बच्चों के शव उनके घर पहुंचा दिए गए हैं, जहां आज अंतिम संस्कार किया जाएगा। पोस्टमार्टम के बाद घर पहुंचे दोनों के शव। आज गांव में ही होगा दोनों का अंतिम संस्कार। में बच्चियों के शरीर में जहर की पुष्टि हुई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई तो सब चौंक गए, क्योंकि खेत में जिस तरह से ये दोनों शव मिले बच्चियों के, एक बच्चे की हालत गंभीर बनी। ऐसे में कई सारी आशंकाएं जताई जा रही थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई तो चौंका दिया, उसमें जहर की पुष्टि हुई है। पोस्टमार्टम के बाद अब शरीर को, शव को घर पहुंचा दिया गया है। अंतिम संस्कार होगा, पंचतत्व में विलीन हो जाएंगी दोनों बच्चियां। और एक बच्चे की हालत अभी भी नाजुक बनी हुई है, उसे बचाने के लिए तमाम कोशिशें की जा रही हैं। डॉक्टर्स की टीम लगी हुई है। घर के हर कमरे में महिला पुलिसकर्मी को तैनात किया गया है। वहीं रिपोर्ट में बच्चियों के शरीर में जहर की पुष्टि हुई।